आपने बयान सुने कि कौन सा नेता, कौन सी पार्टी को, कॉंग्रेस को क्या कह रहा है, आम आदनी पार्टी को क्या कह रहा है, जेडियू के नेता कॉंग्रेस के लिए क्या कह रहा है, कि अपनी हैसे से ज़ादा सीटे मांग रही है, ये आवेवारिक तरीका है, लेकिन सीट पर गड़बंदन में आरपार का विशनेशन देख लेते हैं 2000 हाले बंगाल 2019 लोग सबाचुनाव TMC 42 सीट पर लड़ी और 22 जीती इस बार दो सीटों के ओफर पर भड़क्या रीद अधीर रंजन चौधरी कहा ममता से फीक नहीं हमने मांगी है और तुगलकी भी कहा है ममता बेनर जी को बिहार की तस्वीर अब आपको मैं दिखाता हूँ 2019 में कॉंग्रेस ने एक सीट जीती थी RJD ने सुने सीट जीती की NDA में शामिल तब जेडियू थी उसको 16 सीट मिली थी और इस बार 17, 17 और 5 और प्लस 1 RJD को 17, JDU को 17, कांग्रेस को 5 और CPI ML को एक फॉर्मूला कॉंग्रेस को थमाया गया है जिस पे कॉंग्रेस सूत्रो के अनुसार जिस पे कॉंग्रेस नाराज हो गई है कॉंग्रेस कह रहे हैं कि आप हमें बचा कुछा दे रहे हो इसी पर पलटके बोला है केसी त्यागी ने कि अपनी हैसे से ज़्यादा अगर कॉंग्रेस सीटे मांगेगी ये उनका आव वेवारिक तरीका है और कई बार ऐसा ही रहता है बरताओं में आको उत्तर परदेश बड़ा गजब हो रहा है 75 सीटों पर ताल ठोकने के मूड में अखिलेश आदफ अखिलेश आदफ को लगता है कि पिछली बार उनोंने मायावती के साथ कॉंपरमाईस करा यानि उनकी पार्टी के साथ कॉंपरमाईस करा था तो उनका बहुत बुरा हाल हुआ था इस बार वो compromise करने की situation में नहीं है Congress और RLD को 15 सीटों में समेटने की तयारी है RLD अपनी ताल ठोक रही है कि हम तो 6 से 7 पर लड़ेंगे तो Congress के बाद 8 बचती है लेकिन Congress कहती है अकेले हमें अपने दम पे बीज दीजिए नहीं तो कोई गड़ बंदन नहीं होगा अगर मायावती साथ आती है Congress Green Signal का वेट कर रही है मायावती के तो अखिलेश रादव को दर किनार कर दिया जाएगा अब महाराष्ट का संग्राम यानि महा संग्राम संजेरा उतने 48 में 23 सीटों पर दावा ठोक दिया है Congress बोलिए कि बेवजा खुद को बड़ी पार्टी समझ रही है अब उद्धव ठाकरे की शिफ्टेना बहुत छोटी पार्टी हो गई है लेकिन उनको फिर भी लग रहा है उनकी हैसे पहले जैसी है Congress के साथ जीरो से चर्चा शुरू करनी होगी संजे राउत ये कह रहे है Congress ने विधान सबा में खुद को सबसे बड़ा विपक्षी दल बताया है और जो Congress है भी आज की तारीक के अंदर लेकिन शिफ्ट से ना उद्धव ठाकरे Congress को कम सीटे देनों पे अड़ गई है यहाँ पे मामला फस रहा है और पंजाब और दिल्ली के अंदर तो एक थी Congress की बात होई गई है क्या साक और सम्मान की लड़ाई गडबंदन पर भारी पढ़ने वाली है आज इसी बूल सवाल के साथ हम इस चर्चा में जाएंगे गौर अभार्थिया मेरे साथ है प्रवक्ता भार्थिये जंता पार्थि के मेरे साथ तारीक एहमत लारी है उनका विरंदन है सपा के नेता है मेरे साथ विवेक शिर्वास्तव है लेफ्ट फ्रंट के नेता है मेरे साथ प्रियंक ककड है तो आप पे भारी पर जाएगा या आपको लगता है कि अभी इस गड़बंदन की राह में बड़े सारे रोडे हैं और आप इसको इंजॉय कर रहे हैं